बच्चियों एहे सूखम जीव पाथ दा अगला पाग है कि सूखम जीव कित्थे रंदे हन कुश जिवानों उलियां अते प्रोटो जोगा एक सैली जीव हुंदे हन यानि कि उन्हा दे शरीड दे विच सिर्फ एक ही सैल हुंदा है अते कुश उलियां अते काईयां बहु सैली हुंदे हन यानि कि उन्हा दे शरीड दे विच एक तो वद सैल हुंदे हन एहे सूखम जीव हर प्रकार दे वातावरन दे विच मिल दे हन उदारन दे तौरते जिवें की बर्फ वर्गा थंडा पानी या गरम पानी दा चश्मा जिसनू होट स्प्रिंग वी केंदे हन चाहे मरुथल होवे चाहे कोई दलदली जगा होवे हर जगा ते कई प्रकार दे सूखम जीव मिल दे हन पर उन्हा नू देख्या नहीं जा सकदा जिवें की में पहला दस्या है इन्हा नू देखंदे ले सूखम दर्शी यंतर दी लोड़ पैंदी है एहे मनुख समेत होर जीवां दे अंदर वी मिल दे हन कुश सूखम जीव होर जीवां दे शरीर उपर रह के वी वादा कर सकदे हन कई सुतंथर य conception यंदे उधारन दे तौरते अविबब़ अते कई स्मू बनाके वी रंदे हन जिवें की उली सूखम जीवां दी बहुत महत्ता है इन्ना दिया हानिया वी हन अते बहुत सारे लाब वी हन सब तो पहला अपा हानी कारक सुखम जीवां दे बारे जान दे हां कुश सुखम जीव पौध्यां जन्तुआं अते मनुखां विच बिमारियां दा कारण भी बन दे हां इन आनू रोग जनक सुखम जीव या पैथोजन आख्या जन्दा है उस तो बाद श्रीर विच प्रवेश ए सुखम जीव अपने श्रीर दे विच किस तरह प्रवेश कर दे हां उस दे तिन रस्ते हां हवा पाणी अते पोजन एहे हवा पाणी अते पोजन किसे वी तरीके रही मनुखी श्रीर दे विच दाखल हो सकदे हां हवा रही जदो इशरीर दे अंदर जान दे हां ता इसाड़ी सा के रिया दे नल जान दे हां जदो असी वाता वरंदे विच सा लन दे हां ता सा रही इस सुखम जीव साड़े फेफड़ें अंदर पहुंच के कई तरां दे रोग कर सकते हां इस दा सब तो पहला उदारन है तपदिक दा रोग जिसनू टूबर क्लॉसिस या फिर टीबी वी कहा जन्दा है एहे जिवानू राही हुन्दा है इस दे लच्छन की हन इफेफडेंदी कई तरह दे रोग करदा है जिमें की सा लेंदे विच दिकत या फिर अस्थमा रही इस तो बचन दे उपा एहन की रोगी दा डॉक्टरी इलाज किता जन्दा है उसनू अलाग रख्या जन्दा है अते दूजे परवारक मेंब्रानू इ सलाद इत्ती जन्दी है कि ओ जुठे पांडे वगेरा ना वर्तन या उन्ना दे नाल किसे तरह दा संपर्क ना करन इसे तरह ही दूसरी बिमारी है मीजल्स जिसनू कनपेडे या खसरावी केहा जन्दा है एक विशानू द्वारा हून वाला रोग है इसे तरह ए रोग वी क एह वी विशानू द्वारा ही फैल्दा है पोलियो जिवें की अपा सार्या ने ही सुनिया है कि पोलियो दिया बुंदा समे समेते पिलाईया जन्दिया हान अते एह बिमारी जाड़तों खतम हो चुकी है दूसरा रस्ता है पानी ए सुखम जीव पानी राही वी शरीर वेच आ सकते हैं जिवें की दूशित पानी अगर आपा पीन दे हां ता उस राही ये शरीर दे विच दाखिल हो सकते हैं जो की साड़ी पाचन पर नाली विच जाके कही तरह दे रोग पैदा कर सकते हैं उसे ही तरह है पोजन जेकर आपा पोजन दूशित खान दे हां या बेहा पोजन खान दे हां या अजेहा पोजन खान दे हां जो खराब हो चुक्या होए ता सुखम जीव उस राहीं वी साड़े शरीर दे विच पहुंच सकदे हां अते कही तरा दे रोग कर सकदे हां उदारन दे तरते है जिसनु डाइरिया कहा जन्दा है ए जिवानु द्वारा फैलन वाला रोग है ए पोजन अते पानी दोना राहीं श्रीर दे अंदर जा सकदा है इनना तो बचन दे उपादी जेकर गल करिये साफ सुथरा पोजन खाना चाहिए चंगी तरा पक्या हOYा अगली क्लास है सुखम जीवां दी प्रोटोजुआ प्रोटोजुआ द्वारा फैलन वाला रोग है मलीरिया बारे सार्या नो ही पता है मलीरिया एक तरह दा बुखार है जो की मच्छर दे कारण फैलदा है मच्छर कटदा है ता उस राही जिड़ा रोग हुंदा है उसनू मलीरिया केहा जानदा है मादा एनाफलीस नामक मच्छर जो है ओ इस रोगदा वाहक है यानि की रोगदा कारण प्रोटोजुआ है पर उसनू रोग नू फिलौन वाला जिड़ा वाहक है ओ है मच्छर वाहक या वेक्टर कुश कीट जन्तु जो की रोगा नो फिलाउन दे ले वाहक दा काम करदे हन या सादन दा काम करदे हन उदारन दे तो और ते करेलू मक्खी काफी तरह दे रोगा दा वाहक है जिमें की मक्खियां हर जगा मुझूद हन वाहर किसे गंदी जगाते बैठ दिया हन आते ओही मक्खियां जेकर कारदे विच पानी विच डिक जान दिया हन या बने होई पोजन दे उपर बैठ दिया हन ता ओपोजन नो विशैला कर दिया हन यानि की ओह किसे वी रोग दा वाहक बन सक दे हन दूजा वाहक है मच्छर देंगू, मलेरिया, चिकन गुनिया वरगे रोग मच्छरा राही फैल देहां मादा एडिस मच्छर जेडा है और देंगू दा वाहक है मच्छरा तो बचन दे कई उपा है असी मच्छर दानी दी वर्तो कर सकते है मच्छरानू मारन वाले रसाइना दी वर्तों कर सकते हैं आसे पास से सानू पाणी खड़ा नहीं रखना चाहिदा है कूलर वगेरा दी कार्दे कोर्णिया दी चंगी तरह सफाई करनी चाहिदी है ता जो उत्थे मच्छर पैदा ना हो सकते लाग दे रोग जो एक रोगी व्यक्ति तो तंद्रुस्त व्यक्ति तक हवा पाणी पोजन या किसे सिद्धे संपर्क द्वारा पहुंच जान उननू लाग दे रोग कहा जानदा है जिवें की जुकाम नाल पीड़त जेकर कोई व्यक्ति छिकदा है या फिर खंगदा है ता उस दे जिडे अनू ने ओहो हवा दे विच मिल जानदे हन अते उसे ही हवा दे विच तंद्रुस्त व्यक्ति साल इंदा है ता उसनू इहे तकलीफ हो सकती है ता इस तरह दे रोगा नू लाग दे रोग कहा जानदा है